वास्तु शास्त्र के मुताबिक अपने घर के अंदर सुख, शान्ती, समरुद्धी, उन्नत्ती, प्रगती चाहिए तो मैं वास्तु के कुछ खास टिप आपको देना चाहता हूं उसमें से सबसे पहली टिप है अपने घर के अंदर इशान्य कोण के अंदर एक मंदिर की स्थापना करें और नियमित भगवान की पूजा पाट करें दूसरा टिप अपने घर के अंदर अगनी कोण के अंदर रसोई घर को बनाना चाहिए और वो हमेशा साप सुथरा रखना चाहिए तीसरा टिप नेरुत्य कौन के अंदर माश्टर बेडरूम बनाना चाहिए और वायोप्य कौन के अंदर आपको हॉल बनाना चाहिए जहाँ पे सब लोग मिलते हैं जिसे हम लिविंग रूम भी कहते हैं चोथा टिप अपने घर का जो ब्रह्म स्थान होता है जिसे हम वास्तु की नाभी भी कहते हैं वहाँ पे कोई भी प्रकार का वजन नहीं होना चाहिए चोथा टिप अपने घर के अंदर पूर्व दिशा इशान्य दिशा और उत्तर दिशा हमेशा खुला रखना चाहिए ठीक उसके अपोजिट पस्चिन दिशा नेरुत्य दिशा और दक्षिन दिशा ये हमेशा बंद रखने चाहिए वैसे ही नियम है कि अपने घर का दर्वाजा पूर्व इशान्य और उत्तर का होना चाहिए अपने घर का दर्वाजा गलती से भी पस्चिन नेरुत्य और दक्षिन का नहीं होना चाहिए छटवा टीप अपने घर के अंदर लाइट कलर का इस्तमाल करें जैसे कि लाइट पिंक, आईवरी, ऐसे सब कलर का इस्तवाल करें, गलती से भी भड़की ले कलर, डार्क कलर का इस्तवाल घर में न करें और आखरी टिप, अपने घर के उत्तर दिशा के अंदर, उत्तर दिवाल के अंदर हो सकें तो कुबेर जी के यंदर की स्थापना करें, और इसके लिए मंत्र पढ़े ओम कुबिराय नमा, ओम कुबिराय नमा, ऐसा यह दूसरा यंदर भी आता है, कुबेर जी का, इसे भी कर सकते हो और इसके सामने मंत्र बोल सकते हो ओम यक्षाय कुबरायव वैश्रवडायव धनधान्याधी पताई धनधान्याधी देही दापयस्वाहा अगर इतना बड़ा मंत्र बोलने को नजमे तो ओम कुबरायन महां ओम कुबरायन महां ये मंत्र का जाप आप कर सकते हो और अपने घर के अंदर जहां पे तिजोरी होती है जहां पे हम धर्म रगते हैं लक्षमी रगते हैं वहां पे स्पटिक शिरियंतर की स्थापना करें और इसके उपर रोज एक चुटकी भर के कुंकुं चड़ाना चाहिए और मंत्रा बोलना चाहिए अगर ये बुलने को भी न जमे तो ओम श्रिम महा लक्षमे नमा ये मंतरा का जाब करते हुए एक चुट कि आप इसके उपर कुम-कुम चड़ा सकते हो अगर ये उपाय घर में किये जाए तो निश्चित तोर पे हमारे घर के अंदर सुख, शांती, समुरुद्धी बढ़ती है इसके इलावा भी एक उपाय है अगर आपके घर में शंक हो तो आप सुवे शाम शंकनात कर सकते हो तो इससे भी बहुत अच्छा लाब होता है